नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत और अभिनंदन है आपका अपने YouTube channel dj sir classes में। हम पढ़ रहे हैं हिंदी और हिंदी में हमारे चल रहे हैं SSC-GD के प्रीवियस ईयर में आए हुए एग्जाम पेपर, तो उनको हम सॉल्व करा रहे हैं। आज जो हमारी क्लास होगी बड़ी ही शानदार और अच्छी होने वाली है, क्योंकि यहाँ हम 17 नवंबर 2021 को जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था उसको आज सॉल्व करेंगे। और चैनल पर आप अंत तक बने रहिए, जिससे हम SSC-GD से संबंधित जो जानकारी है वो आप तक देते रहेंगे कि किस तरह आपके हिंदी में प्रश्न बैठता है, कौन कौन से टॉपिक को आपको लेना है, टॉपिक को आपको छोड़ना है। तो आपको 100 में से यदि 100 नंबर अगर हिंदी में चाहिए तो आप चैनल पर बने रहिए। चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की क्लास की, समय ना गवाते हुए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। आपने देखा है ये हमारा आज हम SSC-GD का कांस्टेबल से संबंधित 17 नवंबर 2021 में जो फर्स्ट शिफ्ट हुई है उसके पेपरों को पेपर को आज हम यहाँ सॉल्व कर रहे हैं। चलिए चलते हैं। इसके 10 आनन होता है, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो आपका फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट जो प्रश्न है वो है आपका एकल शब्द। एक शब्द यानी एकल शब्द, एकल शब्द यानी एक शब्द, दस, जिसके 10 आनन होते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द है, जिसके 10 आनन, आनन यानी सिर, आनन यानी सिर, जिसके 10 सिर होते हैं सभी को पता है कौन होता है, दशानन। दशानन यानी रावण। दस, दस आनन, दस धन आनन, आनन कहते हैं सिर को, आनन किसको कहते हैं, सिर को। दस यानी दस यानी दस। अब ये दोनों मिलने पर कौन सी संधि बनी भाई, दीर्घ संधि बन रही है। कौन सी संधि बन रही है, दीर्घ संधि। अगर संधि भी आती है तो हमें संधियों का भी ज्ञान पूर्णता होना चाहिए। कौन सी संधि है, दीर्घ। आ और आ मिलकर आ बना रहा है, दीर्घ आ बना रहा है। इस तरह क्या हुआ, दशानन। जिसके दशानन होते हैं, जिसके दस सिर होते हैं, सभी को ज्ञात है कौन होता है, रावण। और रावण को दशानन के नाम से भी हम जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम, यानी हमारा उत्तर क्या है, उत्तर नंबर सी हमारा यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, जो हमारा सेकंड प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यानी यहाँ खाली स्थान दिया गया है, उसके लिए जो चार ऑप्शन है उसमें से हमें एक ऑप्शन को यहाँ चुनना है। देखते हैं, इस गांव के इस इस रिक्त स्थान घर घर में यही दशा है। इस गांव में नहीं, गांव के, इस गांव के घर घर में यही दशा है। यह आपका उत्तर है।
हाँ जी, ये है आपका उत्तर। उत्तर नंबर दो यहाँ पर सही है। तो क्या है, इस गांव के घर घर में यही दशा है। उत्तर नंबर दो यहाँ पर सही होगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। इसमें भी आपके रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है, खाली स्थान भरना है। ये हमारा तीसरा प्रश्न है। बारिश की बूंदें बरस रही है, बरस नहीं, नहीं हो रहा, बारिश तो स्वयं ही बरस रही है, ठीक है। गिर रही है, गिर, पहली बात तो ये गिर गलत है, गिरना ये होता है गिर, ठीक है। रिस रही है, रिस भी नहीं रही, रिस कोई चीज होती है, कोई हल्का सा फूट जाती है वो रिसती है, तो ये गिर और रिस बारिश नहीं आएगा। तो यहाँ हमारा उत्तर क्या आएगा, उत्तर नंबर बी यहाँ पर सही होगा। बारिश की बूंदें टपक रही हैं, बारिश की बूंदें टपक रही हैं। अगर आप इसको देखो, बारिश की बूंदें बरस नहीं, बारिश तो खुद ही बरस रही है ना, बरस रही है, बरसात वर्षा हो रही है, बरस रही है, ठीक है। तो हमारा उत्तर क्या है यहाँ पर, उत्तर नंबर बी यहाँ पर हमारा सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम प्रश्न नंबर चार पर, जो है हमारा दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। कोई त्रुटि है, यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है को चुने। चलिए, शिक्षक ने उन छात्रों को पूछा, शिक्षक ने उन छात्रों को पूछा, तो यहाँ पर उन शब्द जो है ये नहीं आएगा। शिक्षक ने छात्रों को पूछा, शिक्षक ने क्या पूछा, छात्रों को। यहाँ अगर देखें तो कारक, यहाँ अगर देखें तो कारक संबंधी अशुद्धि है। कैसे है देखिए, शिक्षक, शिक्षक क्या हुआ, ये है कर्ता कारक। शिक्षक क्या है, कर्ता कारक। कर्ता कारक कौन है भाई, शिक्षक। शिक्षक उन, उन तो आएगा ही नहीं। शिक्षक ने छात्रों को, अब कर्ता व कारक के बाद क्या आता है, कर्ता कारक के बाद कर्म कारक आता है। शिक्षक ने छात्रों को, छात्रों को पूछा। अब आपको भली भांति ज्ञात होगा कि कर्म कारक के साथ को विभक्ति लगती है। कर्म, शिक्षक ने छात्रों को था, तो आपका यहाँ जो को है उन है वो नहीं आएगा। अगर क्रिया की बात की जाए तो इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? यहाँ सकर्मक क्रिया है। अगर क्रिया की भी बात की जाए कि वाक्य में कौन सी क्रिया है, वाक्य में कौन सी क्रिया है? सकर्मक क्रिया। वाक्य में कौन सी क्रिया है? सकर्मक। क्यों है भाई? शिक्षक ने छात्रों को, जहाँ कर्म होता है, जहाँ कर्म होता है वहां क्या होती है? सकर्मक क्रिया होती है। और जहां कर्म नहीं होता है वहां अकर्मक क्रिया होती है। तो छात्रों को क्या है? कर्म। छात्रों को क्या है? कर्म। और कर्म होने पर क्रिया कौन सी बनती है? सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया। तो त्रुटि किसकी है भाई? क्रिया संबंधी तो है आपके शिक्षक ने, उन शब्द नहीं आएगा। शिक्षक ने छात्रों को पूछा, क्रिया कौन सी? सकर्मक क्रिया। तो यहाँ हमारा उत्तर, उत्तर नंबर ए सही माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न में आ जाते हैं। चलिए प्रश्न संख्या हम पांच की तरफ है। दिए गए वाक्य में, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। चलिए ये हमारा वाक्य है, कर्मचारी अपना वेतन नहीं पा पाया। पा पाया नहीं होगा, कर्मचारी अपना वेतन नहीं ले पाया। कर्मचारी अपना वेतन क्या नहीं कर पाया? नहीं, नहीं ले पाया। तो यहाँ हमारा उत्तर होगा आपका उत्तर नंबर बी यहाँ पर हमारा सही माना जाएगा। उत्तर नंबर बी यहाँ हमारा क्या होगा? सही माना जाएगा। तो कर्मचारी अपना वेतन, ये जो शब्द है ले आएगा, यहाँ पर क्या आएगा? नहीं ले पाया। ठीक है, देखिए चार ऑप्शन को मिला के कर्मचारी अपना वेतन नहीं दे पाया। भाई कर्मचारी है देने के लिए थोड़ी ना है, यहाँ पे लेने के लिए। ठीक है, तो उत्तर नंबर यहाँ हमारा क्या होगा? उत्तर नंबर यहाँ बी सही माना जाएगा। दिए गए वाक्य के लिए प्रश्न संख्या हम छह की तरफ हैं। दिए गए वाक्य में, वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? पिताजी ने, पिताजी मेरे परीक्षा फल से संतुष्ट नहीं हुए। पिताजी मेरे परीक्षा फल से संतुष्ट नहीं हुए। परीक्षा संतुष्ट नहीं हुए, तो संतुष्ट यहाँ पे जो शब्द है ये नहीं आएगा। पिताजी मेरे परीक्षा फल आपके संतुष्ट नहीं हो पाए, तो संतुष्ट शब्द यहाँ पर है, तो ये नहीं आएगा। यहाँ पर आपके ए ऑप्शन सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए तो हम सातवां प्रश्न कर रहे हैं, उस विकल्प का चयन कीजिए जो नीचे दिए गए मुहावरे, देखिए मुहावरे से संबंधित आपके प्रश्न आएंगे। समतुल्य संधि हुई, समास हुआ, एकल शब्द, पर्यायवाची या मुहावरे, यानी ऐसा भले से आपके SSC-GD में 20 प्रश्न आएंगे और 20 प्रश्न आपके प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का होगा, यानी आपके नंबर कितने हैं, 40 नंबर का। तो 40 नंबर में आपके कंप्लीट हिंदी व्याकरण आएगी। ऐसा नहीं कि हम ये टॉपिक छोड़ दें ये टॉपिक, आपको तैयारी तो सभी सब पूरे आपके व्याकरण हिंदी व्याकरण की करनी है, तभी आप तैयारी को आप बेहतर बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि मुहावरे आ रहे तो हम मुहावरे को ही करते रहें, लोकोक्तियाँ लोको भाई सभी प्रकरण सभी टॉपिक्स को देखने पड़ेंगे, ठीक है। तो मुहावरे का अर्थ आपे में रहना, आपे में आना, तो आपे में आना यानी होश में आना, बेहोश हो जाना, काबू में ना रहना, बहुत गुस्से में आना, होश में आना, आपे में आना। अपन बहुत सी बार क्या, बहुत सी बार कितनी बार होता है अपने छोटे बहन भाई गुस्सा बहुत ज्यादा करते हैं, कहते हैं आपे में आ, ज्यादा बोले मत, ये क्या है, होश में आ, कितनी बार अपन कहते हैं। तो यानी इसका उत्तर क्या है, उत्तर नंबर अ यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए प्रश्न प्रश्न संख्या हम आठ की तरफ है। चलिए दिए गए विलोम शब्द का चयन करें। आसक्त, आसक्त का होता है अनासक्त। अनासक्त कैसे, देखिए आसक्त, आसक्त यानी होता है किसी पर निर्भर होना, किसी पर निर्भर होना। तो अन, अन उपसर्ग लगेगा। अन क्या है, अन क्या है यहाँ पर उपसर्ग है। अन उपसर्ग में आपके आसक्त जोड़ा, अन का शाब्दिक अर्थ होता है, अगर उपसर्ग तो ये है लेकिन इसके शाब्दिक अर्थ की बात हो रहे हैं तो ये होता है अन, अन यानी ही, जो किसी पर आसक्त नहीं है, अनासक्त कहलाता है। अब ये आधा है ना, इसने को पूरा करा तो ये आपका आ बन गया, क्या बन गया ना, क्या बन गया आपका आ। तो यहाँ जो शब्द बनेगा वो बनेगा आपका आ, जो आधा था उसने आपकी ध्वनि अनासक्त, क्या हुआ, अनासक्त। अनासक्त यानी जो किसी पर भी निर्भर नहीं है, अनासक्त कहलाता है। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर।
दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। जनता के अंदर आशु असंतोष फैल गया, फैल गया। भाई जनता के अंदर, के अंदर नहीं होता, जनता के भीतर, जनता के भीतर अविकारी शब्द है तो आपके के भीतर आएगा, यहाँ जनता के अंदर नहीं आएगा, जनता के भीतर, ठीक है, जनता के भीतर आपके असंतोष फैल गया। तो यहाँ हमारा उत्तर नंबर बी सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, दिए गए शब्द के समानार्थी, बार बार आपको बता रही हूँ, समानार्थी जो शब्द होता है नाम से जानते हैं, पर्यायवाची के नाम से जानते हैं। पर्यायवाची और समानार्थी दोनों शब्द एक ही शब्द है। पर्यायवाची ये देखते हैं कोयल, कोयल का, भाई कोयल का मुरारी तो नहीं होगा। मुरारी किसको कहते हैं? मुरारी कहते हैं श्री कृष्ण को कहते हैं। मुरारी किसको कहते हैं? श्री कृष्ण को कहते हैं। कान्हा को बोलते हैं और किसको बोलते हैं? त्रिपुरारी बोलते हैं। ठीक है, नंद नंदन बोलते हैं, नंद नंदन भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये किसके हैं आपके? श्री कृष्ण के हैं। ठीक है, आगे आ जाते हैं अनंग, बसंत दूत। बसंत दूत किसको कहते हैं? बसंत दूत कहते हैं कोयल को। बसंत दूत कहते हैं कोयल को। बसंत के आने पर आपने देखा होगा बाग बगीचों में कोयल की जो मीठी ध्वनि है वो हमें सुनाई देती है। तो कू कू जो बोलती है वो कौन सी है आपके? बसंत दूत, यानी बसंत के आने दे रही है, आगमन होने वाला है बसंत का। कौन है आपके? कोयल। और कौन सी होती है? श्यामा। श्यामा, श्यामा यानी काले रंग की होती है। श्यामा यानी क्या है आपके? काले रंग की होती है, इस कारण भी इसे बोला जाता है। और क्या कहा जाता है? और बोला जाता है इसे पिक। और क्या बोला जाता है? और कहा जाता है इसे पिक।
चलिए, श्यामा, पिक और क्या, कोकिला, कोकिला और तो ये किसके हैं आपके? कोयल के पर्यायवाची हैं। बसंत दूत, श्यामा, कोकिला, कोयल, ठीक है, तो ये सब किसके हैं आपके? और श्वान, श्वान कहते हैं कुत्ता, श्याम किसे, श्वान किसे कहते हैं? कुत्ते के लिए कहा जाता है। अनंग, अनंग में कोई पर्यायवाची नहीं है। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। तो हमारा उत्तर नंबर यहाँ पर क्या सही माना जाएगा? उत्तर नंबर आपका सी यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर बढ़ते हैं। चलिए, विलोम शब्द का चयन कीजिए। दिए गए शब्द के लिए विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो स्वल्प आयु, स्वल्प, पहले तो हम इसका देख लेते हैं, स्वल्प धन आयु कौन सी संधि है? भाई यहाँ पर दीर्घ संधि है। तो कोई भी शब्द मिले पहले संधि करके देखिए क्या है, ये है आ और ये है आपके आ की ध्वनि, दोनों आ मिलकर आपका दीर्घ आ बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? दीर्घ आ। अब ये हुआ आपका स्वल्प, ये वाला आपके आ हुआ तो शब्द बना आपके पास स्वल्पायु। स्वल्प यानी कम, थोड़ी, कम या थोड़ी, आयु यानी आपको अच्छे तरह पता है उम्र, ठीक है, तो यानी कम आयु। अब आप देखिए स्वल्पायु और अल्पायु दोनों का मतलब एक ही है, तो यहाँ पर ये तो आएगा ही नहीं, दीर्घ नहीं आएगा। अवस्था, अवस्था उम्र को कहा गया है, तो स्वल्प यानी कम और चिरायु यानी अधिक, चिरायु यानी अधिक आयु, चिर, चिर आयु, चिर आयु यानी अधिक आयु, चिर यानी अधिक, ठीक है। यहाँ आपके ये भी बना आपके संधि शब्द बना आपके पास चिरायु, चिरायु। आपका उत्तर क्या सही है? उत्तर नंबर यहाँ हमारा बी सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द को पहचानिए। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ज्योतिषी यहाँ सही है, ताज्जुब भी सही है, दशहरा सही है, दशहरा भी सही है। हमारा डार धीची, डार धीची।
दार धीची नहीं होता, दार धीची नहीं होता, धीची बोला जाता है। ऋषि नाम दधीची नाम के एक ऋषि थे, उनके लिए संबोधित किया गया है दधीची। दार धीची नहीं, दधीची ऋषि थे। तो आपका उत्तर नंबर यहाँ पर क्या है, बी सही माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। चलिए, मुझे आशा है आपको हमारी क्लासें पसंद आ रही हो। अगर आप पसंद आ रही हो तो चैनल को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इससे हमारे नोटिफिकेशन आप तक समय समय पर आते रहें और आप और हम जुड़ सकें। आपको अच्छी तरह पता है SSC GD की बहुत ही शानदार भर्ती है, ठीक है। आप बहुत आपके कम मेहनत में अच्छी सफलता पा सकते हैं। आपके 20-20 नंबर के आपके 80 प्रश्न आएंगे और जहां आपके 160 नंबर का पेपर होना होने वाला है, या नेगेटिव मार्किंग तो है लेकिन आपके 0.50% की है। वहाँ पर आपके जो आपके नेगेटिव मार्किंग भी होगी तो कम होगी, पहले से आप 75 की थी, 75 थी, अब आपके कम कर दी गई है। तो ये आपके लिए एक बोनस मार्क होगा, बोनस अंक में यहाँ पे होगा कि क्या कहते हैं हमें आपके कम है यहाँ पर। तो हिंदी में आप बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं, हमारे चैनल पे जुड़े रहिए। हिंदी के व्याकरण से संबंधित मैंने सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे तरह से dj sir classes के ऐप पे समझाया हुआ है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस अवश्य कीजिए, जिससे आपके पास समय समय पर हमारे नोटिफिकेशन जरूर आते रहें। चलिए हम नेक्स्ट प्रश्न पर बढ़ते हैं। अभी दोबारा उस तेरहवें प्रश्न पर चल रहे हैं हम। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो त्रुटि नहीं है का चयन करें। चलिए, रमा देवी एक विद्वान महिला थी, विद्वान महिला थी, विद्वान। भाई रमा देवी, रमा देवी कौन है? रमा देवी एक स्त्री है। रमा देवी कौन है? एक स्त्री है। देखो पढ़ने से तो वाक्य में कोई कमी नहीं लग रही, ठीक है। रमा देवी कौन है? स्त्री है। और जहां स्त्री आती है वहां विद्वान नहीं, वहां विदुषी शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। क्या? विदुषी। रमा देवी एक विदुषी महिला थी। तो त्रुटि कहाँ है? एक विद्वान में। विद्वान, विद्वान किसके लिए कहा जाता है? विद्वान आपके पुल्लिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। स्त्रीलिंग किसके लिए? आपके विदुषी के लिए, आपके किसके लिए? महिला के लिए, स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आपकी गलती किसमें है? एक विद्वान में गलती है। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। तो हमारी गलती किसमें है? आपके एक विद्वान, विद्वान नहीं आएगा यहाँ, क्या आएगा आपके? एक विदुषी, एक विदुषी महिला थी। रमा देवी क्या है? एक विदुषी महिला। जैसे कि हम कवि लिखते हैं, कवि, कवि लिखते हैं। अब कवि का स्त्रीलिंग पूछें तो कवित्री, कवित्री, ठीक है। इसी तरह रचयिता, रचयिता, तो का स्त्रीलिंग क्या होगा? रचयिता। हाँ जी, कवित्री और रचयिता, ठीक है। इसी तरह विद्वान तो विदुषी, विद्वान का क्या? विदुषी। समझ में आ गया स्त्रीलिंग का अंतर। तो जहाँ पुरुष की पुरुष पुरुष की बात होगी तो कवि, कवि का स्त्रीलिंग आपकी कवित्री, रचिता, रचयिता का रचयिता, रचयित्री, स्त्री आएगा, रचयिता, ठीक है। और विद्वान का आपका विदुषी। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर हम, जो हमारा उत्तर है एक उत्तर सही है। आगे आ जाते हैं हम, चलिए प्रश्न संख्या हम चौदह की तरफ हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी, शुद्ध वर्तनी का चयन करना, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। तो भाई भिखारी नहीं होता, बेकारी होता है, पहली बात। औषधि नहीं होता, औषधि, कल मैं आपसे उपसर्ग की बात कर रही थी, औषधि नहीं होता, औषधि यानी दो मात्रा आएंगी औषधि, ये औषधि। सच नहीं होता, सच नहीं होता, सच्चा होता है, सच्चा या फिर कहते हैं सच, यानी च पूरा और सच्चा अगर लिख रहे हैं तो सच्चा। कारीगर, ये हमारा उत्तर सही है, कारीगर सही है। उत्तर नंबर यहाँ हमारा क्या सही है? ए यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, ठीक परिणाम देने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है। ठीक परिणाम यानी फल देने वाला, परिणाम यानी फल। अगर इसको हिंदी में लिखूं परिणाम यानी फल, तो क्या है? देने वाला, देने यानी फल देने वाला, ठीक परिणाम देने वाला क्या कहलाता है? फलदायी कहलाता है। देना यानी देना, तो फल, परिणाम यानी फल, देना यानी दाई, तो यहाँ आएगा फलदायी। उत्तर आपका सी यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर।
ये <clears throat> हम सोलहवें प्रश्न पर आ चुके हैं, पंद्रहवां हमने कर लिया। रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। आज इस साल का पहला तूफान उठा नहीं, चला नहीं, नाचा नहीं, आया। आया भाई, इस आज इस साल का पहला तूफान चला नहीं, ये तो नहीं होगा। नाचा ये भी नहीं होगा, उठा ये भी नहीं होगा। तो पहला तूफान क्या आया? आया। उत्तर नंबर ए यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। बिना वेतन के काम करने वाला, बिना वेतन के, बिना वेतन के अवेतनिक। देखिए आ अभी मैंने आपको बताया, अभी मैंने आपको बताया था, एक होता है आ और एक होता है आपका आ, ठीक है। इस आ का अर्थ होता है नहीं, इसका अर्थ होता है नहीं, और इसका होता है हाँ, यानी इसका होता है तक, तक, ठीक है। ये भी उपसर्ग है और आपका ये भी उपसर्ग है, ठीक है। फिर आता है अन, और ये होता है, इसका भी अर्थ होता है नहीं, ठीक है। तो हमसे पूछा गया है बिना वेतन के काम करना, बिना यानी जो वेतन नहीं लेता, जो वेतन नहीं लेता उसके काम करने वाला। भाई आ वेतन को वेतन, वेतन है, देखिए वेतन, वेतन शब्द है, वेतन में इन्होंने एक प्रत्यय जोड़ा, एक प्रत्यय जोड़ने से ए, ये क्या है ए, ए क्या बन गई अय, अय यानी दो मात्रा, तो शब्द क्या बना वेतनिक। वेतनिक, वेतनिक किसे कहते हैं? जो पुरुष विशेष जो कि आपकी तनख्वाह पा रहा है, वेतनिक। तो इसमें हमारा आ लग गया, तो क्या बना शब्द? आ वेतनिक। क्या बना? आवेतनिक। अगर आपको दिख रहा होगा, देखिए आवेतनिक कैसे बना भाई? वेतन मूल शब्द क्या है? वेतन। वेतन में हमने क्या जोड़ा? एक प्रत्यय जोड़ा। क्या जोड़ा? एक प्रत्यय जोड़ा। एक प्रत्यय जोड़ने पर इसमें और क्या जुड़ा? इसमें आ उपसर्ग भी जुड़ा, आ उपसर्ग भी जुड़ा। देखिए दो शब्द जुड़े हैं, पहले तो उपसर्ग है, मूल शब्द है वेतन, फिर क्या है इसमें एक प्रत्यय जुड़ रहा है। इन दोनों के जुड़ने से शब्द बना आपके आ, एक प्रत्यय जुड़ने से बना वेत, वेत।
वेतनिक, समझ में आ गया? आ यानी नहीं, जो बिना वेतन के काम करता है उसे आवेतनिक कहते हैं। भाई शब्द कैसे बना, इस प्रकार भी प्रश्न आ सकता है कि आवेतनिक में मूल शब्द है, आवेतनिक में मूल शब्द है, तो इस चीज की भी हमें जानकारी होनी चाहिए। आवेतनिक में मूल शब्द क्या है? वेतन। आ क्या लग रहा है? उपसर्ग लग रहा है। और आ का अर्थ क्या है? आ का अर्थ है नहीं। एक क्या है? एक क्या है? प्रत्यय है। इसके जुड़ने से परिवर्तन क्या आया? ए की मात्रा आई में परिवर्तित हो गई। आगे आ जाते हैं, चलिए हम अठारहवें प्रश्न पर आ चुके हैं। नलिन का पर्यायवाची, नलिन किसका पर्यायवाची है? नलिन पर्यायवाची है का। नलिन किसका पर्यायवाची है? कमल का। कल हमने देख लिए थे कपड़ा, कपड़ा का पर्यायवाची क्या है? वस्त्र। और क्या है? पट। और क्या है? परिधान। ठीक है, ये क्या है आपके कपड़ा। जल, जल को क्या कहा जाता है? जल को नीर भी कहा जाता है, जल को अंबु भी कहा जाता है, जल को पानी भी कहा जाता है, जल को बारी भी कहा जाता है, जल को बारी भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये किसके हैं आपके? पानी के। जल, नीर, अंबु, पानी, वारी। ठीक है, तो ये हुआ। अब आगे है तो नीर में, नीर में कौन उत्पन्न हो रहा है? जा, जा यानी जन्म लेना, नीर यानी पानी, पानी में कौन जन्म ले रहा है? पानी में नीरज, नीरज। और क्या भाई? ज, अंबुज, अंबुज पर्यायवाची देखो बन गए। वारिज, जा जोड़ा क्या बना? वारिज। वाह आएगा, वा वारिज आया। तो ये किसके हैं आपके? कमल के। और क्या हो सकता है? नलिन, सरोरोह, सरोरोह, सरोह, ये आपका कमल का पर्यायवाची है। सरधन आपके, सरधन आपके हु, तो सररोह बनता है। आगे आ जाते हैं स्वर्ग। स्वर्ग कहा जाता है आपके पाताल, पाताल लोक, इंद्रलोक।
इंद्रलोक, पाताल, ये स्वर्ग के पर्यायवाची कहे जाते हैं। और क्या होगा आपका? सुरलोक, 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 भूलोक, भूलोक, ये सभी किसके आपके स्वर्ग के पर्यायवाची हैं। पाताल लोक नहीं, यहाँ पर आपके पाताल लोक नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा आपके परम धाम। अपन कहते हैं मैं तो परम धाम पहुंचूंगा, परम धाम ये होगा। सुरलोक, भूलोक, इंद्रलोक, पाताल, आपके देवलोक, देवलोक ये भी इसमें आ जाएगा भाई। देवलोक, देवलोक देवों का स्थान, इंद्रलोक, इंद्रलोक, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आपके स्वर्ग के पर्यायवाची हैं। दोबारा चूंकि कपड़ा, वस्त्र, पट, परिधान, पटु, पटु तो नहीं आएगा। नीर, नीर में आपने जा जोड़ा, नीर यानी पानी, जा में जो जोड़ा, जा यानी क्या होता है? जन्म लेना। नीर में पानी में कौन जन्म लेता है? नीरज, कमल। अंबु यानी पानी, पानी में कौन जन्म, अंबु में अंबुज। वारी, वारी में किसने जन्म लिया? ज आपके वारिज। शररो, सररो यानी सर कहता है तालाब को, सर कहते हैं तालाब। आपके संधि है, आपकी कौन सी संधि है यहाँ? विसर्ग संधि। तो यहाँ विसर्ग संधि भी हम देख लिए, कोई कोई शब्द ऐसा मिल जाता है तो संधि देख ही लेते हैं हम। विसर्ग, सर यानी तालाब, उ यानी उगना। जो तालाब में उगता है वो क्या कहलाता है? सरोरुह कहलाता है। तो ये हमने पर्यायवाची देख लिए हैं। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए उन्नीसवें प्रश्न पर आ गए हैं। कांटों पर लोटना, इस मुहावरे का उचित अर्थ। कांटों पर लोटना भाई बेचैन होना, कांटों पर लोटना, ऐसा थोड़ी ना हम कांटों पर लेट रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होता। कितनी बार होता है भाई आपके रिजल्ट आने वाला है, ठीक है, और आपको पता है रिजल्ट आने वाला, तो हमें ना तो भूख लगती ना प्यास लगती, ठीक कहते थोड़ा आराम कर ले, तो आराम तो हम करने जाते हैं, लेकिन क्या होता है बेचैनी सी लगी रहती है, इधर करवट ली उधर करवट। तो ये बेचैनी ही क्या होता है का घबराहट होती है। क्या होना? घबराहट होना कि भाई रिजल्ट में क्या आएगा, जो हमने तैयारी करी है सफल होंगे, पापा क्या कहेंगे नंबर कम आ गए तो, आस पड़ोसी क्या कहेंगे, ये क्या होती है? घबराहट होती है, बेचैन, सुकून नहीं मिलता, उसे क्या बोलते हैं? कांटों पर लेटना, मतलब बेचैनी होना। क्या होना? बेचैनी होना। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर।
चलिए, जो हमारा प्रश्न है वह है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता का चयन। मैं गाने का कसरत कर रहा हूँ। भाई गाने की कसरत नहीं होती, गाने का आभास होता है। देखिए आपने देखा होगा कोई आपके संगीतज्ञ वो क्या है, नृत्य की तैयारी करता है, नृत्य की तैयारी कर, लेकिन संगीतज्ञ क्या करता है, अभ्यास करता है अपने गले का, सुर का, ठीक है, तो अभ्यास आएगा। मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूँ, देखिए अभ्यास कर रहा हूँ, मैं गाने का किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं, मैं गाने का समर्पण कर रहा हूँ, मैं गाने का व्यायाम, कोई भी इसमें फिट नहीं बैठ रहा है, ठीक है, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। भाई है बदलाव की आवश्यकता, उत्तर आएगा आपका अभ्यास कर रहा हूँ। चलिए आएगा नेक्स्ट आ जाते हैं हम। ये प्रश्न है आपके पास, हमने गद्यांश, मैं बार बार कह रही हूँ गद्यांश से संबंधित प्रश्न आपका गलत होने ही वाला नहीं है, लेकिन ध्यानपूर्वक गद्यांश को पढ़ना अति आवश्यक है। चलते हैं, दिए गए गद्यांश में कुछ शब्द हटा दिए गए हैं। दिए गए विकल्पों की सहायता से रिक्त स्थान की करें, प्रत्येक संख्या के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। चलिए देखो, सबल बनाने के लिए या शरीर को सबल बनाने के लिए या परिवार को सबल बनाने के लिए या काम को सबल बनाने के लिए, तो अब चलिए आप खुद इसका उत्तर दीजिए। और क्या आना चाहिए, क्या आएगा, हृदय या शरीर या परिवार? भाई हृदय को नहीं, शरीर को, शरीर को सबल बनाने के लिए नियमित क्या करना चाहिए, अभ्यास, व्यायाम करना चाहिए। व्यायाम या अभ्यास, अभ्यास या व्यायाम, भाई व्यायाम आएगा, अभ्यास तो नहीं आएगा। क्या करना चाहिए, व्यायाम। शरीर को सबल बनाने के लिए नियमित व्यायाम करना चाहिए। क्या करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए। सुंदर सुंदर हाँ जी, ये हमारा है सुंदर, सुंदर वेशभूषा, सुंदर कार्य, सुंदर व्यवहार या सुंदर स्वास्थ्य। सुंदर स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्य, स्वास्थ्य अगर आप देखो स्वास्थ्य यहाँ पर क्या है, स्वस्थ, मूल शब्द है यहाँ पर स्वस्थ। मूल शब्द क्या है, स्वस्थ। अब स्वस्थ में यह प्रत्यय लग रहा है, क्या लग रहा है, यह प्रत्यय लग रहा है। यह प्रत्यय लगने से आपके आगे का जो वर्ण है, अब ये तो आधा है, पूरे वर्ण में क्या है, आ की आवृत्ति हुई, अब ये या जुड़ा है, पीछे वाला वर्ण आधा हो गया तो शब्द बना स्वास्थ्य। देखिए जब इस तरह के शब्द आते हैं तो जानकारी होनी चाहिए मूल शब्द क्या है। मूल शब्द क्या है, स्वस्थ। स्वस्थ शरीर में आत्मा निवास करती है, तो ये आपके आएगा स्वस्थ। स्वस्थ मूल शब्द है, प्रत्यय कौन सा जुड़ रहा है, क्या प्रत्यय यहाँ पर जोड़ा है, तो क्या आएगा, सुंदर स्वास्थ्य के लिए हमें खेलना, दौड़ना, चलना, कूदना और, और के बाद क्या आएगा देखते हैं, और टहलना, पढ़ना, गीत गाना या रोना। चलिए बताइए, सुंदर शरीर के लिए क्या करना है, खेलना, दौड़ना, चलना, कूदना और नियमित टहलना चाहिए। नियमित क्या करना चाहिए, टहलना चाहिए। नियमित क्या करना चाहिए, टहलना चाहिए। अतएव हम सभी को विद्यालय में होने वाले होने वाले मजाक में, कसरत में, बातचीत में या खेलों में, विद्यालय में होने वाले खेल कूदों में, खेलों में नियमित भाग लेना चाहिए। चलिए देखते हैं, शुरू से पढ़ते हैं। शरीर को शरीर को सबल बनाने के लिए हमें नियमित व्यायाम करना चाहिए। सुंदर सुंदर स्वास्थ्य के लिए हमें खेलना, दौड़ना, चलना और टहलना चाहिए। अतएव हम सभी को विद्यालय में होने वाले खेलों में भाग से क्या होता है, हम नियमित रूप से अभ्यास जो व्यायाम होगा वो हो पाएगा सुचारू रूप से। आज का जो दौर है वो इस तरह आ गया, बच्चा ज़्यादातर फ़ोन में, टीवी में इसमें ही बैठा रहता है और खेल कूद जैसी और समाज में बैठने उठने वाली जो क्रियाएँ हैं वो समाप्त ही हो गई हैं। कहीं भी कहीं आपने देखा होगा बच्चे घर के बाहर खेलते ही नजर नहीं आए। एक वो दौर था जो बच्चे स्कूल से आए, बैग पटका और खेलने भाग गए, ठीक है। तो उस समय देखो बच्चों में कोई बीमारी ही नहीं हुआ करती थी, आराम से बच्चा शारीरिक रूप से मानसिक रूप से स्वस्थ रहा करता। लेकिन जैसे जैसे बच्चा एक ये दौर क्या है, टीवी आपके कार्टून में बैठा रहेगा, फ़ोन यूट्यूब में बैठा रहता है, और आप ये क्या होता है इससे बच्चा मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से विकास नहीं हो पा रहा और समाज में भी वो अपनी जगह नहीं बना पा एक कमरे में ही तो कैद हो चुका है, जैसे उसका सामाजिक विकास, मानसिक विकास, शारीरिक विकास नहीं हो पा रहा है। और शारीरिक मानसिक सामाजिक विकास के बाहर जाना चाहिए। बाहर जाना यानी इन सारी प्रतिक्रिया यानी हमारे शरीर के पर ध्यान चाहिए। शरीर सही रहेगा तो दिमाग भी सही रहेगा और दिमाग सही चार लोगों से मिलेंगे, ठीक है, तो उससे हमारा तन मन भी सही रहेगा। तो यहाँ पे हमारी बात की गई, क्या की गई है, स्वस्थ शरीर की बात की गई है। चलिए आज के लिए हम ये आज के लिए मैं हमारी क्लास को यहीं समाप्त करती हूँ। ये आशा है क्लासें पसंद आ रही होंगी। लाइक कीजिए, अगर पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक कीजिए, अगर चैनल पे जर, अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, आपके पास हमारे नोटिफिकेशन समय समय पर आते रहें और हम आप तक पहुंचते रहें। इतना ही, धन्यवाद।